कोरोना महामारी के बढ़ते संट्रमन को लेकर घरसाना में राज के सामुदाई केंडर की क्या स्थिती है और वे कोरोना की दूसरी लहर को लेकर किस प्रकार की हालात हैं और विवस्ताएं हैं इन सब का जायजा लेने के लिए मरुधर बुलेटेन के घरसाना संबादाता रमेश मेगवाल ने चिकित्सा अधिकारी डॉक्टर संदीप पचार से एक खास बात चीव की देखें ये रिपोर्ट नमस्कार आप देख रहे हैं मरुधर बुलेटेन और मैं हूँ आपके साथ रमेश मेगवाल एक बार करोना वेस्पिक महारी फिर से दस तक दे चुकी है और लगातार जो इसका खामियजा है वो पूरा भारत जो है वो लगातार भुगत रहा है देख रहे हैं हमकी करोना की ज हम गर्षाना पहुंचे हैं और हमारे साथ आप देख सकते हैं गर्षाना राज के चिक इसा परवारी डॉक्टर संदीब पचार हमारे साथ मौजूद है इन से जानेंगे हम करोना को लेकर किस परकार की यहां पर स्थितिया है और क्या दिशा निर्देश है तो संदीब जी करोना एक वार फिर आप और हम पिछले साल के उस दोर से हम गुजरे हैं एक वार फिर करोना जो है वो बैंकर रूप से जो है वो दस्तकी है किस परकार की होस्पिटल में इस्थितिया है किस परकार के आपके निर्देश है नमस्कार जैसा कि आपको लोग अच्छे से की जाई थी जब भी इस बार करोना की जाई थी जाई थी जाई थी जाई थी जाई अच्छी तरह से की गई हैं अपने पास ऑक्सिजन से लेंडर भी रेगुलर ली उपलब्ध हैं अभी जैसे उपलब्ध हैं दो या तीन स्लेंडर खाली हैं तो वो रेगुलर पेशेंट्स पे जब यूज होती है ऑक्सिजन तो कुछ नो कुछ हमेशा यह एक्स्चेंज में रहते हैं कि कुछ बढ़े हुएं कुछ खाली हैं ठीक है तो जैसी हमारा 50% खाली होते हैं सिलेंडर तो हम भरवाने के लिए बेज़ देते हैं गगाना और सरकारी यह वस्ता के इसाब से हमें ऑक्सिजन मिल जाती है लोगों को हमारी तरफ से जो हमारे पास आएगा उस कॉ बारा नहीं होगा कि चिकित्सा स्टाफ जो है वो आपकी पूरी टीम लगातार कोविड के अंदर एक डूटी के साथ साथ मानवता की सेवा में बिलकुल दिखाई दे रही है आपकी जो सेवा है लेकिन इसके साथ ही अगर संदीब जी बात करें तो अमर्जेंसी में किस पर घर पे है किसी को अगर कोई प्रावलम होती है सीवियर कोई रेस्पेटी डिस्ट्रस होता है बुखार आते तो इमिडेटल उसे हॉस्पिटल में दिखाने की सला दी जाती है अगर हॉस्पिटल टाइम नहीं है तो अमर्जेंसी 24 गंटे खुली है इसमें कि कभी भी मरीज क किसी प्रकार की स्वास संबंदित बुखार संबंदित किसी भी कोविड या नौन कोविड एक्सिदेंटल अमर्जेंसी के लिए भी अपना अमर्जेंसी भाग खुला है तो वो कभी भी आ सकते हैं अब जहां तक बात है फील्ड में अगर कोई दूर बैठा है यहां से तो और अपनी अमर्जेंसी कॉल बुक करा सकता है उसको एम्बुलेंस यहां तक ड्रॉप करके जाती है यहां पर विशे सके चिकेट से को दारा देखकर उसका अपचार किया जाता है यह हम इसको दवाईयां लगा कर ठीक करने के प्रयास किया जाता है संदीब जी अगर रोज खतरनाक है पहले वाले कोविड लहर में सिम्टम्स जादा दिखते थे और और बिमारी का जो घातक रूप हो कम देखने को मिलता था इस बार लक्षन कम दिखाई दे रहे हैं और घातक असर जादा दिखाई दे रहे हैं मतलब पेशेंट आएगा उसके बुकार एक दिन साथ में पेट से समंदित गैस्टराइटिस उल्टी दस जिदोरा ये सिम्टम भी साथ में अच्छे खासे मतलब फिफ्टी पसेंट इन्वाल्ड हैं बिलकुल संदीब जी संदीब जी फिड के दौरान हम लगातार देख रहे हैं कि एक अफवाओं का दोर भी जो है वो और खास करिए युवा लोगों को क्या मतलु संदीज देना चाण? को आपके मतलब बाडी की इम्मिनिटी को बढ़ाता है बिल्कुर संदीव जी अब अंत में जाते जाते हमारे चैनल के माधियम से परेदेश वासियों को इस करोना वेस्विग महामारी के दोर पर क्या संदेश देना चाहोगा मेरा यही कहना है कि जो राजस्तान सरकार है इस चीज के लिए कोरोना को रोकने के लिए डर्ड संकल्प है यह हो अपने विभागों के माधियम से समुचित परियास किया जा रहा है प्रसाशन, पुलिस, चिकसाभ, महकमा, सब आपकी लोगों की सेवा के लिए तयार है, सब अपनी कमर कसके खड़े हुएं, जरूरत है तो हमारी से बचा पाएंगे. उन्होंने जो अपनी सिवा भावना है, वो लगातार एक बड़े तरीके से की है, जिसका जो है वो पूरा-पूरा फाइदा इस चेतर को मिला है, इसके साथ ही मरुधर बुलेटिन, लगातार आप से अपील कर रहा है, कि दोगज की दूरी मास्क है जरूरी, करोना का बचा दूरुक रहेंगे, तो पूरा देश स्रक्षित रहेगा, देख तेरिया मरुधर बुलेटिन, मेरे स्योगी साथी सुवाज चोधरी के साथ रमेश मेंगवाल,